Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta.
दोस्तों, salman khan की ज़बरदस्त एक्शन फिल्म भारत को कल ईद के मौके पर दुनिया भर में बड़े पर्दे पर रिलीज किया गया था और इस फिल्म को लेकर फैंस में काफ़ी ज़्यादा क्रेज देखने को मिल रहा था। आपको बता दें कि salman khan अपने पांच अलग-अलग लुक में क्रिटिक्स के साथ दुनिया भर के दर्शकों का भी दिल को छू लिया। आपको बता दें कि इस फिल्म की सुबह से लेकर रात तक की ऑडियंस ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आसमान छू रही थी। आपको बता दूं कि कल की ऑडियंस ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट 95% से भी ऊपर चली गई थी और बावजूद इसके कि कल इंडिया साउथ अफ्रीका के बीच वर्ल्ड कप का पहला मैच खेला गया था, जहां एक तरफ भारत ने अपना पहला मैच जीत लिया, वहीं भारत फ़िल्म ने भी अपने पहले ही दिन में शानदार ओपनिंग की। और दोस्तों, अपने पहले ही दिनों में दंगल, बाहुबली 2 जैसे कई बड़े फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ दिए। आपको बता दें कि दंगल फिल्म का पहले दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करीब छत्तीस पॉइंट उनसठ करोड़ रुपए था, जबकि दोस्तों salman khan की भारत फ़िल्म ने अपने पहले ही दिन में इंडिया वाइज 45 से 46 करोड़ रुपए कलेक्शन किया। वहीं दोस्तों इस फिल्म की world wide box office collection की बात की जाए तो इस फिल्म को भारत से बाहर भी काफी अच्छा बॉक्स ऑफिस पर दर्शकों के द्वारा रिस्पांस देखा जा रहा था। वहीं दोस्तों दंगल फिल्म के life time box office collection की बात करें तो इस फिल्म ने लाइफ टाइम में करीब 2100 करोड़ रुपए कमाए थे। अब ये देखना काफी दिलचस्प रहेगा कि salman khan की फिल्म भारत क्या आमिर खान की दंगल फिल्म के लाइफ टाइम बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड्स को तोड़ सकती है। अब दोस्तों आपको क्या लगता है, आपके हिसाब से क्या ये फिल्म आमिर खान की फिल्म दंगल के रिकॉर्ड्स को तोड़ देगी या नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। और हमारा ये न्यूज़ अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप नए विजिटर हैं तो प्लीज़ इस चैनल को Subscribe करें।
Subscribe my channel and press the bell icon.